कम्पनिया भी अब अपनी कार्स में एडिशन पर एडिशन एडिशन पर एडिशन दिये जा रही है मानो ये अपनी कार्स के साथ Hyundai ने भी अपनी कार्स में टाटा की तरही रंगा रंग कारे करिम शुरू कर दिया है Hyundai ने कुछी टाइम पे ले अपनी क्रेटा एंड अलगजार का Adventure Edition लॉंच किया था और अब Hyundai ने Venue का Night Edition लॉंच कर दिया है तो आईए जानते हैं इस Night Edition में आपको क्या कुछ नया मिलता है सबसे पहले बात करते हैं एक्स्टिरियर की Hyundai Venue में आपको नया Black Color मिलेगा जिसमें से सभी Chrome and Silver Element को यानि कि इस नए Night Edition में आपको Chrome Element जैसे ग्रील, लोगो, अलोईस, रूफ रिल एंड बेचिंग को कम्प्लीटली ब्लेकड आउट कर दिया गया है साथ ही Front and Rear Bumper के साथ New Alois and Roof Rail में Copper Color Element का यूज़ किया गया है इसी के साथ Front and Rear Skit Plate को भी Blacked Out कर दिया है New Alois को और भी ज़्यादा अग्रेसिव लुक देने के लिए Calibers को Red Color दिया गया है इनकी सिवाइस Venue में कोई भी Difference नहीं है अब बात करते हैं इसकी Interior की Interior में भी आपको थोड़े बहुत Cosmetic Changes देखने को मिलेंगे जिसमें आपको Completely Blacked Out Interior मिलेगा और यहाँ भी Black Color के साथ ऐसी Vents and Stirring View पर Copper Color का Use किया गया है इसी के साथ Seats में भी Black Color के साथ Copper Color का Touch दिया गया है और अब Venue में भी आपको Extra and Krita की तरह Dual Dash Cam भी मिलेगा साथी Normal Venue में आपको Manual Dimming IRW मिलता था लेकिन इस Night Edition में आपको Auto Dimming IRW मिलेगा इसके सिवा Interior में भी कोई Changes नहीं है अब बात करते हैं Variants and Pricing की तो यहाँ पर Venue के कौन से Variant में आपको Night Edition मिलेगा और क्या कुछ उसकी Pricing होगी वो आप अपनी Mobile Screen पर देख सकते हो Night Edition Venue की सिर्फ पेट्रोल वेरिंट में ही मिलेगा यानि कि इसके Diesel वेरिंट में आपको Night Edition का Option नहीं मिलेगा वैसे आपको यह Night Edition कैसा लगा हमें कॉमेंट में ज़रू बताना बाकि मिलते हैं किसी और नई वीडियो में तब तक के लिए बाई